हेलो दोस्तों मैं रहुल मिश्रा आप सबका स्वागत करता हूँ ग्रेट आईक्यू पर आज हम लोग रीजनिंग का नया चैप्टर डिसकस करने वाले हैं जो की है डिरेक्शन डिस्टेंस मैंने रीजनिंग के अलरड़ी दो चैप्टर कवर करा हुए हैं अगर आपको उनको देखना है तो हमारी चैनल की वीडियो पर जाके जरूर देखें ठीक है तो आईए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक है हमारा डिरेक्शन डिस्टेंस जैसे मैं आपको बता चुका हूँ अलरी ठीक है नौ डिरेक्शन डिस्टेंस सॉल्ट करने से पहले आपको यह डियाग्राम अच्छे से पता होना चाहिए जो मैंने यहां पर बना रखा है इसके बाद हम लोग कोशन पर म मारे पास ठीक है और किनी भी दो डिरेक्शन को बीच अगल एक सिंगल डिरेक्शन आए तो उसका नाम दे रहेते हैं जैसे नौर्थ और वेस्ट के बरेक्शन आए तो उसे बोलें गे नौर्थ वेस्ट नौー जेंदी न सोट वेस्ट एसे ही सावथीस्ट अड़ लिए उसी के basis पर हम लोग question solve करेंगे ज़र suppose करो आप not face कर रहे हो ठीक है उत्तर की तरफ face कर रहे हो तो left इदर होगा राइट इदर होगा आपका चहरा not की तरफ है तो आपका left इदर और right इदर अगर आपका चहरा east की तरफ है तो left इदर होगा right इदर south है तो north का उल्टा west है तो east का उल्टा ठीक है तो अब इसको ध्यान कैसे रखें कि किस direction का left के दर होता है और right के दर होता है आपको यह चीज़ ध्यान रखनी है कि right होगा किसी भी direction का वो clockwise direction में होगा यानि की घड़ी की दिशा की और और कितने degree होगा 90 degree होगा जैसे for example अगर मैं north face कर रह रहा हूँ अब कहां पहुंच गया मैं east में ठीक है similarly अगर मैं south face कर रहा हूँगा ठीक है अगर मुझे right जाना हो तो मैं कहां पर जाओंगा इस तरफ जाओंगा घड़ी ऐसे ही चलती है न ठीक है इसे कहते है clockwise और इसे कहते हैं anti-clockwise ओके सो ऐसे ही मैं कहां पहुंच जाओंगा west में पहुंच जाओंगा so right right मुझे तो clockwise और left मुझना हो तो 90 degree anti-clockwise ये बात आपको ध्यान रखनी है अगर इतना भी समझनी आता paper में कि clockwise anti-clockwise होता क्या है तो देखो आपको क्या करना है एक simple सा ऐसा डागराम बना देना है जिसमें east north west चाहिए साउथ लिखा हूँ ठीक है ये डागराम आपको बना देना है उसके बाद सिर्फ एक डारेशन का left रैट बनाना है किसका north का left और north का right जो हमारा left वो north का left जो हमारा right वो north का right एक बार बना दिया ठीक है सबसे पहले आपको एगराम बनाना है इस नौर्फ वे लेफ्ट के बाद सिधर आ याएगा फिर फिर राइट को लटा क्या हो जाएगा थिक है तो आप बहुत ही ईसली है डियाग्राम बना सकते हो ठीक है आई होप आपको समझ में आपको कि मैंने डियाग्राम बनाया कैसे एक और बता देता हूँ देखो ध्यान से अगर यहां मेरा डियाग्राम है बेसिक डियाग्राम इस नॉर्थ साउथ वेस्ट अगर मुझे इसकी लेफ्ट राट में कन्विजन होती है तो पहला क्या है हमारे पास कॉंसेप्ट क्लोकवाइस नबह डिगरीbs राइट एंटिघ नॉपट के सामने उलटा लिँ दू लेफ्ट फिर लैट और यहां हो जाए है तो इसके सामने लिट लेफ्ट अगर यहां लेफ्ट हो गया तो राइट यहां पर हो गयो ठीक है फिर इसका उल्टा क्या होता है left फिर यहां लिख दो right फिर आप यहां देख रहे होगे कि right क्या होगे left हो गया so ऐसे आप लोग left right बना सकते हो या पहला case क्या होगा clockwise यूज कर लो anti-clockwise वाला दूसरा यह होगा diagram बना लो ठीक है choice आपकी है question करते हैं फिर सबसे पहले आदित्य स्टार्ट फ्रम इस आउट्स टोवर्ड वैस अब देखो आदित्या ने अपने घर से पश्चिम की और चलना चालू किया अब इसको कैसे solve करेंगे आपको क्या ध्यान लखना है कि हर person जो भी person आपको given होगा question में उसको आपको इस point पर मानना है ठीक है origin पर मानना है यानि कि starting point आपका ये beach वाला point होगा अगर आदित्य यहाँ होगा west की तरफ जाएगा तो इधर जाएगा ठीक है सो आदित्य को आपको हरमेशा origin पर मानना है यानि कि कोई भी person जो आपको given होगा उसको आपको zero वाले point पर मानना है ठीक है west इधर हो जाएगा north बोलता तो north पर करते south बोलता तो south पर करते अब आदित्य ने west चलना start किया ठीक है कितना मीटर 30 मीटर ठीक है he turned toward right and walk 20 मीटर अब वेस्ट है ठीक है अब मुझे राइट मुड़ना है या तो डाग्राम ओके या तो वह वाले डाग्राम या सिंबल से हम एक बात कर सकते हैं कि इसको clockwise 90 डिग्री बना देते तो राइट मुड़ा वेस्ट से कितना चला 20 मीटर उके ही टर्न लेफट कि एंड मूविंगा डिस्टन्स ऑप 10 मीटर अब यहका फेस कर रहा है नौर्थ में फेस कर रहा है ये कहा फेस कर रहा था वेस्ट में फेस कर रहा था है ठीक है अब मुझे left मुढ़ना है ठीक है कितना distance चलना है 10 मीटर तो left के दर होता है anti-clockwise कितना चलेंगे हम 10 मीटर ठीक है turn to his left again and walk 40 मीटर अब यहां कहां पर आ गया फिर से west में आ गया ठीक है west में आ गया अब कहां मुढ़ना है मुझे दोबारा left मुढ़ना है और चलना कितना है 40 मीटर तो left क्या होगा anti-clockwise याने की घड़ी के विपरी दिशा की और और कितना चला 40 मीटर तो 40 मीटर नीचे आ जाएगा यहां पर रुग गया अदित्य यह distance हो गया 40 मीटर 20 मीटर दिस्टेंस यहां तक है क्योंकि यह दोनों लाइन आपस में क्या है पैरलल है तो 20 यहां हो गया यह वाली लाइन 20 है यह भी 20 होगी तो बज़ गई 20 मीटर यहां पर आ जाएगी तो यह बन गया हमारा डाग्राम finally he now turns to left and walk five meters ओके अब यहां पर पहुंच के दुबारा लेफ्ट मुड़ा दुबारा लेफ्ट मुड़ा मतलब anti clockwise कितना चलेगा पांच मीटर ठीक है यह कौंसे डिरेक्शन थी साउथ थी बिल्कुल zero level का कुश्चन है इसलिए मैं कि चीज स्टेप बना रहा हूं यहां पर अब यह साउथ पर था लेफ्ट मुड़ा साउथ का लेफ्ट anti clockwise कितना चला पांच मीटर ठीक है फाइनली ही टर्ण सुइस लेफ्ट ओके अब फिर से लेफ्ट मुड़ा अब फिर से लेफ्ट मुड़ेगा फिर anti clockwise डिरेक्शन में जाएगा कहां जाएगा उपर की तरफ को अब यह उपर की तरफ को चलता जा रहा है अब पूछ रहा है कि वो कौन सी दिशा में अभी चल रहा है ठीक है अब वै किस दिशा में चल रहा है यह कोशन पूछ रहा है तो उपर वाली साइट चल रहा है उपर वाली दिशा कौन सी होती है नौर्थ होती है सो option number A हमारा correct answer हो जैनि कि उत्तर की ओर चल रहा है ठीक है अब यह देखो इस हो तो ट्रिक क्या होगी सबसे पहले लिखो वैस्ट जो गिवन है आपको वैस्ट लिखा आपने ठीक है वैस्ट के बाद left and right आपको लिखना और कुछ नहीं करना वैस्ट के बाद क्या है राइट है राइट मुड़ा ठीक है and he turned left फिर उसके बार left है ठीक है उसके बाद जा रहा है उतनी बार लिखते जाओ ठीक है अब जब आपको करना क्या है और राइट से left काटते चले जाओ ठीक है और राइट से left कट गया तीन बार left बचा ठीक है तीन बार left बचा तो तीन बार left कैसे करेंगे देखो ध्यान से एक बार left का कौन होता है 90 डिग्री दो बार लेट का कौन कितना होगा नबबे डिगरी नबबे डिगरी तो दोनों बार जोड़ो देंगे तो कितना आ जाएगा 180 डिगरी ठीक है तो वेस्ट का 180 डिगरी कितना होगा हमें पता है हम अरपास यह सिंपल सा डागराम होता है ध्यान से समझो काफी चीज़े क्लियर हो वेस्ट का 180 डिगरी कहा होगा यहां पर होगा ठीक है यानि कि East पहुँच जाएगा East पहुंच जाएगा East से फिर 90 degree anti-clockwise East से फिर left दुबाड़ा मुड़ेगा तो कहां पहुंच जाएगा North पहुंच जाएगा So देखलो यहाँ पे भी North अंसर था और यहाँ पे भी North आया बिना किसे डियागराम के हमने question solve कर लिया बर्ज हमें basic पता होने चाहिए कि दो बार left मुड़ा यानि कि एक बार left 90 degree दो बार left 180 degree 180 degree किसी भी direction का विप्री direction होती है जैसे मालूम मुझे North से 180 degree गुमना है तो मैं South पहुंच जाएगा आप लोग को यह पता होगा कि यह कितने degree का कोन होता है यह 360 degree का कोन होता है ठीक है हर angle 90 degree का होता है यहाँ पर किनी भी दो साइट के बीच का angle 90 degree होगा इस direction diagram में ठीक है तो 90, 90, 100 सी दोनों को जोड़ा east पहुंच गया east का left के दर होता है anti-clockwise उपर North तो यह होगया हमारा answer simple ओके I hope चीजे clear हुई होंगी तो अगला question ऐसे ही एक और question देखते हैं बिना diagram के solve करेंगे अब देखो फिर वही question आया in which direction C is facing now अब वहक किस दिशा में खड़ी है यह question है तो अब वहक इस दिशा में खड़ी है तो वैसे हम trick लागे solve कर देंगे left को right से काटना है simple आपका answer आ जाएगा so trick लगाते हैं अगेन यह west direction face कर रही है तो यहां आ जाएगा west okay take left turn take right turn right turn then she take right turn again दोबरा right then she take left turn यहां left आया then she take right turn ठीक है and again she takes a right turn फिर से वह right मुड़ी तो अब वो कौन सी दिशा में face कर रही है question यह हमारे पास तो simple जो हमने solve किया तो वही यहां पे apply कर देंगे rule rule क्या है left को right से cut करना है left right right left दो बार right बचा एक बार right का मतलब 90 degree clockwise clockwise घड़ी की दिशा की और इन दोने को जोड़ देंगे कितना आ जाएगा 180 degree अब 180 degree किसी भी दिशा का विपरी दिशा होती है तो west की विपरी दिशा क्या होगी answer क्या हो जाएगा हमारा yes east answer हो जाएगा तो correct answer हमारा हो गया option number c east direction दोको बिना किसी डागराम के हमने question solve कर लिया 10 second का काम है बस आपका यह next question करते है दोको फिर से वही question आया in which direction is he moving now अब वह कौन सी दिशा में है तो कभी भी इस टाप का question आया आपको वही concept apply करना है और आपका answer आ गया तो चलो करते हैं फिर वही तरीका use करेंगे अब person is moving toward north तो उत्तर की तरफ कोई वेक्ती जा रहा है तो मैंने north लिख दिया ओके after walking 100 meter he turns to his right right and walk 50 meter again he turns to his right दुबाडा दाय मोड़ा ठीक है and walks 100 meter finally he turns to his left and walk 20 meter इससे कोई मतलब है नहीं left तो देख लो right से left कर दो अब north का right बचा यानिकी 90 degree clockwise अब north का right 90 degree clockwise किस तरफ जाएंगे east की तरफ जाएंगे east हमारा correct answer हो गया so option number c ओके यह 90 degree होता कैसे मैं आपको अल्रड़ी चीजे ये बता चुका हूँ अपने introduction वाले पार्ट में तो देखो बिना किसी डियागराम के आपके इस type के question solve हो सकते हैं paper में now next question करते हैं अब type देख लो how far is he from his initial position अपने starting position से कितना दूर है अब यहां पर ट्रिक नी लगने वाली अब अमें डियागराम बनाना पड़ेगा क्योंकि हर जगा ट्रिक नी लगा नी आपको डियागराम में बनाना आना चाहिए so a man walks 30 meter towards south एक व्यक्ति 30 meter चलता है दक्षण की और ठीक है चला गया and walks 30 meter अब दाए मुडा दाए मुडा यह मतलब 90 degree घड़े की दिशा की और clockwise 30 meter चला 90 degree इदर होता है ऐसे होता है तो कितना चला 30 meter चला then he turns to his left he walk 20 meter अब लेफ्ट मुडा यानि कि घड़े की विपरीत दिशा की और कितना चला 20 meter चला suppose करो 20 meter यहां पर हो गया 30 meter चला यानि कि anti-clockwise जाएगा ऐसे ठीक है ऐसे होता anti-clockwise इस तरफ और clockwise यह anti-clockwise हो गया clockwise ऐसे होता है ठीक है यह basic सी चीज है आपको मैं already explain कर चुका हूं तो 30 meter चला यहां पर यहां पर रुख जाएगा उपर वाली 30 meter इस 30 meter के बराबर होगी क्योंकि दोनों line parallel है से और सेम डिस्टेंटस हो तो 30 मीटर तो यहां तक, फिर यह जो बच गया, 20 मीटर यहां तक, 30 जमा 20, कितना होता है, 50 मीटर, 50 मीटर हमारा आंसर होना चाहिए, बट option में 50 मीटर है नहीं, तो क्या माग करेंगे, none of these, इन में से कोई नहीं, ठीक है, उसता किस दिशा में है, शुरुवाती बिंदू से, तो शुरुवाती बिंदू से, यह किस दिशा में है, साउथ में है, 50 मीटर साउथ, इसका करेंग टांसर हो जाता, ठीक है, बेसिक सा डियागराम था, आपको लेफ्ट और राइट ध्यान रखना है, राइट मतलब 90 डिगरी क्लॉक्वाइज, लेट मतलब 90 डिगरी अंटी क्लॉक्वाइज, ओके, अब यह कुशन है, रोहित वाक 25 मेटर टोवर्ड साउथ, अब फिर साउथ मुड़ा, कितना चला, 25 मेटर, सो रोहित, 25 मेटर गया, साउथ की तरफ, ओके, देन ही टर्न स्विस लेफ्ट, एन वाक 20 मेटर, अब यहां से लेफ्ट मुड़ा, यानि क कि, एंटी क्लॉक्वाइज आगा, कितने मेटर चलेगा, 20 मेटर चलेगा, तो यहां से लेफ्ट मतलब ऐसे, कितना चला, 20 मेटर, अब फिर यहां से दोबारा लेफ्ट मुड़ा, यानि की उपर की तरफ को जाएगा, कितना गया, 25 मेटर, यह दोनों लाइन आपस में इरी क्लॉक्वाइज, तो मुड़ गया, यहां पर, कितना चला, 15 मेटर, अग्वर्ट सेंस, इजी फ्रम स्टार्टिंग पॉइंट, शुरुवाती बिंदू से, कितना दूर है, और कौन सी दिशा में है, ठीक है, सिंपल पिस्टर जैसा ही कुश्यन हो गया, हमारा, ठीक है सो, आंसर बता दो आप लोग, कमेंट सेक्शन में, सो, रोहित, शुरुवाती बिंदू, यह रही रोहित की, जहां मैंने नाम लिखा है, यहां से लेके, यहां तक कितना डिस्टन्स होगा, यह 20 है, तो यह भी कितना होगा, 20 होगा, जम्मा 15, कितना आ जाएगा, 35, और शु शुरुवाती बिंदू से यह कौन सी दिशा है, इस्ट है, ओके, शुरुवाती बिंदू से यह इस्ट इस्ट इसा है, तो 35 मिंटर इस्ट, ऑप्शन नमबर ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, नेक्स कुश्चिन करते हैं, फटा-फट, हाँ, अब परसन टर्न सुइट साइट, आफ्टर वाकिंग 20 किलोमेटर स्टेट, अब देखो, यहाँ पर क्या करा है, एक व्यक्ती, राइट में बुड़ा 20 किलोमेटर सीधा चलने के बाद, यानि कि दाय मुड़गा 20 किलोमेटर सीधा, अब कहां पर सीधा, कौन सा सीधा, यह हमें गिवन नहीं कोश्चन में, ठीक है, इसका मतलब है, यह नहीं पता, कि उसने कौन सी दिशा में चलना प्रारंब किया था, ठीक है, तो इस कोश्चन को सॉल्व करने से पहले, मैं आप लोगों को बेसिक बताना चाहता हूं, दुबारा से, ठीक है, दियान से देखो, इस वाले पॉइंट को, जो हमने यहाँ पर डिसकस किया, यह तो लेट और राइट का था, तो इस पॉइंट को समझने के लिए, हमें पहले डागरम को समझना पड़ेगा, बच्चों को गर कन्फूशन हो, कि सर, हमें कैसे पता, कि इस्ट किदर आएगा, और वेस्ट किदर आएगा, सब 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 गाद, कन्फूशन इसी में होती है, नौर्ज साथ तो लोगों को पता होता है, एक लाइन याद रख लो, इधर नहीं वहां, इधर नहीं वहाँ सो यानि कि East से anti-clockwise गड़ी के विपरी दिशा की और North होगा North से anti-clockwise West से anti-clockwise South होगा ठीक है इधर नहीं वहाँ सो इधर नहीं वहाँ सो यह याद कर लो आपको East, North, West, South की confusion करता हूँ ठीक है अब देखो द्यान से अगर मुझे North से East के तरफ जाना है ठीक है नौ से East की तरफ जाना है तो मैं कितना जाँगा 90 degree clockwise ठीक है 90 degree clockwise जाँगा तभी तो मैं East पहुंचूँँगा मैं ना right में 90 degree clockwise एस पहुंचूँँगा और इस 90 degree को दो बार प्रेक कर दें तो यह कोणों जाएगा 45 दिगरी का यह वाला कोणों जाएगा 45 दिगरी का तो यानि कि नौर्ट से इस 90 degree clockwise समझ लो या इस से नौर्थ 90 degree anti clockwise समझ लो ठीक है अगर नौर्ट से इस पह जाओगे तो 90 degree clockwise अगर इस से नौर्थ पह जाओगे तो 90 degree anti clockwise यह concept था अब question पर discussion करते हैं इसको यूज करके ठीक है हाँ सो question number 6 क्या रहा है हमारा एक व्यक्ति है जो दाए मुड़ता है 20 km सीधा चलने के बाद तो हम इसको नौर्थ मान लेते हैं 20 km सीधा चला उसके बाद दाए मुड़ा हमने नौर्थ माना तो दाए का मतलब 90 degree clockwise ठी ठीक है अगेन ही टर्ण स्वीज राइट और ट्वेंटी मीटर फिर यहां से दुबारा राइट मुड़ा यानि फिर से क्लॉक्वाइस 90 डिगरी कितना गया बीस मीटर सो यह दलो लाइन आपस में बराबर हो जाएंगी ओके कि and finally he turns to his left and walk 30 kilometer ओके अब यहां से वह लेफ्ट मुड़ा और कितने 30 kilometer अब यह कॉंसे Direction है सावत का लेफ्ट के दर होता है anti-clockwise कोई सी भी डिरेक्शन का लेफ्ट anti-clockwise और राइट clockwise ठीक है so 90 degree anti clockwise इदर जाएगा कितना चला 30 मिटा ठीक है if now he finally moving towards south direction अब यह बता दिया कि उसने कि यह जहां वो अभी चल रहा है न वो south direction है in which direction did he start to walk उसने कौन सी दिशा में चलना प्रारंब किया था यह question है did he start to walk okay देखो हमें आखरी वाली direction given है हमें पहली वाली डिरेक्शन नहीं पता यह question है अब देखो द्यांसे इसको solve गैसे करना है ठीक है south पता है तो south को उल्टा क्या होता है north तो यहां क्या आ जाएगा north आ जाएगा north आ जाएगे नहीं आ जाएगा यहां पर हमने क्या करना है हमें direction post का diagram बनाना है बचे करते हैं copy गुमानी लग जाते हैं आपको copy नहीं गुमानी जो मैंने भी आपको concept सिखाया उस concept को use करेंगे हम ठीक है north आ गया अब मैंने आपको बताया था कि north से 90 degree clockwise क्या होता है इस्ट होता है तो यह वाले direction क्या होगे east का पोजड़ क्या हो जाएगा west ओके east का उल्टा क्या हो जाता है west हो जाता है तो कौन सी दिशा में उसने चलना प्रारम क्या यह हमें बताना है अब हमारे diagram के according वो उपर की तरफ को जा रहा है ठीक है उपर की तरफ को कौन सी दिशा आ रही है उपर की तरफ को east आ रही है उपर की तरफ को east आ रही है सो correct answer क्या जाएगा east यानि की option number 1 देखो कितनी easily question solve हो गया हमारा अब इसको trick से अगर solve करें तो कैसे करेंगे trick लगा देते हैं यहाँ पर जैसे मैंने पिसली trick बतायती है आपको white trick यहाँ पर अपलाई होगी हमें उपर वाली direction बतानी है नीचे वाली बता है नीचे वाली कौनसे direction है south है ठीक है south है तो सबसे पहले वो right गया okay right के बाद फिर दुबरा right गया and then turn to his left ठीक है सबसे पहले right ठीक है उसके बाद दुबरा right गया and then turn to his left फिर दुबरा left गया और finally वो south में हमें उपर बता नहीं यानि कि हमें उल्टा चलना है तो क्या करना है हमें right से left को कर दो अब हम उल्टा जा रहे हैं यानि कि नीचे वाली दिशार से हम उपर की दिशा को जा रहे हैं ठीक है कहां जा रहे हैं तो नीचे वाली दिशार से उपर की तरफ को जा र क्रेंट कर दो हो सो अब सांब से लेफ्टमूडएगा साउथ का लेफ्ट क्या होता है साउथ का लेफ्ट मतलब 95 क्लॉक्वाइष 90 degree anti-clockwise का मतलब क्या हो जाएगा South से East हो जाएगा Correct answer क्या आ गया East option number A Simple आपको यह चीज़े करनी है इस प्रकार के question आप से जल्दी solve हो जाएगे So thank you आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं next वीडियो में इसके part 2 में I hope आपको यह सारी चीज़े समझ में आए होंगी टेक केर बाबाए